नमस्कार, मैं दीपक राय आप सभी का स्वागत करता हूं Veer Gorkha Web TV के समसामयिक मुद्दों को लेकर। आज एक बड़ी खबर नई दिल्ली से आई। त्रिपक्षीय वार्ता को लेकर जिस तरह पहाड़ में राजनीति अपने चरम पे थी, उसको लगभग समाप्त करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री की तरफ से एक पत्र त्रिपक्षीय वार्ता, जिसका मुद्दा गोरखा समाज का जो समस्या है उसको समाधान करने के लिए बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है यहां पे कि गोरखाओं के समस्याओं के निदान के लिए यह बैठक होगी। बैठक का दिन 12 अक्टूबर यानी दशहरा, जो गोरखाली समाज का बहुत बड़ा पर्व है, उससे कुछ ही दिन पूर्व यह वार्ता शाम को 4 बजे बुलाई गई है। इस वार्ता को लेकर कई बातें हैं जो लगातार आपके साथ करता रहूंगा, लेकिन आपको पहले बता दूं उस पत्र में टेक्निकल क्या चीजें हैं। सबसे पहले आपको समझना होगा, जिन जिन लोगों ने भी वह पत्र अगर सोशल मीडिया के माध्यम से देखा है तो उसमें रूम नंबर 119 में यह बैठक होना बताया गया है। रूम नंबर 119 नॉर्थ ब्लॉक में। जी हाँ, आपको बता दें कि नॉर्थ ब्लॉक का जो फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर है वह गृह मंत्रालय के लिए लगभग सुरक्षित है और उनको अलॉटेड है। रूम नंबर 104 में गृह मंत्री का खुद का कक्ष है और उन्हीं के फ्लोर में 119 नंबर कमरा जिसमें यह वार्ता होगी। गंभीरता कहीं ना कहीं इसी कमरे से शुरू होती है। अब मेन सवाल यहां पे आता है कि क्या इस राजनीतिक समाधान के साथ हम इसको जोड़ के देख सकते हैं क्या? देखो, गोरखाओं का समस्या क्या है यह तो केंद्र सरकार को भली भांति मालूम है। राज्य के चुनाव हो या आम चुनाव 2019 के हो, वहां संकल्प पत्र में भारतीय जनता पार्टी ने स्पष्ट रूप से यह लिखा हुआ था, उल्लेखित किया हुआ था कि गोरखाओं के समस्याओं का समाधान करेंगे। उसी समाधान की दिशा में यह 12 अक्टूबर को होने वाली वार्ता कहीं ना कहीं बेहद महत्वपूर्ण हो जाती है। अब देखिए, इस पूरे घटनाक्रम के साथ साथ मैं यह भी देखता हूं कि अब एक मौका आ चुका है कि पहाड़ की जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं वह अब क्या रुख लेती है। अभी तक सब लोग कह रहे थे कि वार्ता कब होगी, वार्ता के नाम पे क्यों ठगा जा रहा है और वार्ता होगी कि या नहीं, इस मुद्दे पे भी लोगों के अलग-अलग विचार थे। अब वार्ता होने जा रही है और सबसे बड़ी बात यह है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इसको अध्यक्षता करेंगे।
केंद्रीय मंत्री, वह भी नंबर टू गृह अमित शाह। क्या यह वाकई बेहद गंभीर वार्ता होने वाली है? देखिए, इस वार्ता के लिए जो वीर गोरखा के पास इनपुट्स है, उसके मद्देनजर कई चीजें आपसे यहाँ पे हम साझा करेंगे। सबसे पहले अभी तक जितनी भी वार्ता हुई है गोरखाओं के समस्या के समाधान के लिए या पहाड़ या गोरखा लैंड के लिए, उसमें डुआर्स के लोगों को हमेशा कहीं ना कहीं छोड़ दिया गया है। लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी ने नॉर्थ बंगाल से अपने एक जनप्रतिनिधि को भी इस वार्ता में बुलाने के लिए पत्र लिखा है। बड़ी बात है और शायद यह पहली बार है कि डुआर्स के एक जनप्रतिनिधि गोरखाओं के समस्याओं के समाधान हेतु जो वार्ता है केंद्रीय स्तर की, उसमें शरीक होंगे। अब मुद्दा यह आता है कि इसमें कौन-कौन शामिल हो सकता है। तो देखिए, तकनीकी रूप से अगर मैं जाऊं इस बारे में, हालांकि अभी घोषणा होनी बाकी है, लेकिन बंगाल राज्य के जो होम सेक्रेटरी होते हैं उनको इस जो वार्ता है उसमें अनिवार्य रूप से अपनी उपस्थिति देनी पड़ेगी। अगर राज्य सरकार ने इन वक्त में कुछ बड़ा स्टांस ले लिया तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन तकनीकी रूप से अगर राज्य की तरफ से कोई रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, या तो मुख्य सचिव या गृह उनके सचिव जाते हैं इस तरह की केंद्रीय गृह मंत्री की वार्ता में। एक पक्ष बंगाल सरकार की तरफ से हो गया और साथ ही साथ अब मुद्दा यहां आता है कि दार्जिलिंग पहाड़ से कौन जाएगा या गोरखा समाज की तरफ से कौन जाएगा। देखिए, एक चीज तो स्पष्ट है कि जो जन प्रतिनिधि है उनको तो हर हाल में इस वार्ता में बुलाया जा रहा है। दार्जिलिंग, खरसांग, कालिम्पोंग, यह तीन क्षेत्र है जहां के जनप्रतिनिधि को वाकई बुलाया जा रहा है। देखिए, कालिम्पोंग के बारे में तो अभी सूचना नहीं है, लेकिन खरसांग के बीपी बाजगई को पत्र जा चुका है। साथ ही साथ नीरज जिम्बा दार्जिलिंग के विधायक, उनको भी यह पत्र जा चुका है। अब पत्र जा चुका है और इस पूरे वार्ता के दौरान पहाड़ के राजनीतिक दलों में लगभग घमासान सा मचा हुआ है। इस पूरे स्टैंड को वो किस नजर से देखते हैं यह आने वाले एक दो दिन में स्पष्ट हो जाएगा। लेकिन वार्ता की जो नियत दिनांक रखी गई है, तारीख रखी गई है, वो 12 तारीख है और आज लगभग 5 तारीख की समाप्ति है, यानी एक हफ्ते। वार्ता और चिट्ठी के बारे में जिस तरह की पहाड़ की राजनीति थी वह कहीं ना कहीं अब धूमिल होती हुई जा रही है। देखिए, VEER GORKHA Web TV को काफी लंबे समय से यह जानकारी थी कि सितंबर माह में हर हालत गृह मंत्री एक बैठक का आयोजन कर रहे हैं जिसमें वार्ता होगी गोरखाओं की समस्याओं के समाधान हेतु। लेकिन किस कारण यह वार्ता आगे खींची गई, यह तो गृह मंत्रालय या गृह मंत्री ही बता पाएंगे। लेकिन साथ-साथ जिस तरह से गृह मंत्री के आश्वासन के बाद सांसद राजू बिष्ट ने जो इस शिद्दत से लगे हुए हैं इस पूरे कार्य के दौरान, जो पहाड़ के जो भी मीडिया हाउस है, जो भी एक्टिविस्ट है, उनको शायद दिल्ली में क्या हलचलें हैं उसके बारे में दूर रहकर उतना अंदाजा नहीं हो पाता, लेकिन करीब से देखकर, दिल्ली से देखकर हमें कई चीजों का आभास होता है। ईमानदार कोशिश थी और इस कोशिश में वह काफी लंबे समय से लगे हुए थे, लेकिन फाइनल कॉल तो गृह मंत्रालय को करना था, गृह मंत्री को करना था। पहाड़ में जो हमने देखा उसकी कड़ी शब्दों में अब आज VEER GORKHA Web TV के माध्यम से मैं निंदा करना चाहूंगा। पुतला किसका जलाया गया? हमारे समाज के व्यक्ति का, जो हमारी बातें केंद्र तक पहुंचा है। जूते किसको पहनाए गए? ऐसे गोरखा सांसद को जिसको जनता ने प्रचंड बहुमत से संसद में भेजा। हमें इस चीज की विवेचना करनी चाहिए कि आखिर हम लोग ऐसा क्यों कर देते हैं कि जरा सी जरा सी राजनीतिक फायदे के लिए, लाभ के लिए इस तरह की अनर्गल चीजें कर देते हैं। आज क्या जवाब रह गया होगा उन तमाम लोगों के पास जिन्होंने ऐसे कर्म किए। कुकर्म भी कहे तो कुछ बुरा नहीं होगा। इस तरह की गलत चीज जो राजनीति और राजनीति के फायदे के लिए की गई, वह सरासर नाइंसाफी ही थी राजू बिष्ट के साथ। राजू बिष्ट लगातार गोरखा समाज की आवाज को उठाते रहे हैं। यह ऑन रिकॉर्ड चीजें हैं। कभी कह देना कि जीरो आवर्स में ही सवाल उठाया जाता है तो वह ऐसे व्यक्ति है या वह ऐसे समूह है जिनको संसदीय प्रक्रिया के बारे में बिल्कुल भी नहीं मालूम है। अब हम बात करेंगे कि दार्जिलिंग पहाड़ से, देखिए डुआर से हो चुका है, अब दार्जिलिंग पहाड़ से सभी राजनीतिक पार्टियों को बुलाना चाहिए जो भी उसमें प्रमुख है। इसमें कोई दो राहें नहीं हो सकती और किसी तरह का दो तरह के पक्ष नहीं हो सकते। सभी पार्टियों को एक बार बुलाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ यह भी है कि जो हमारे सिविल सोसाइटी के लोग हैं, क्योंकि देखिए आपको गृह मंत्रालय के साथ डील करना है तो केवल राजनीतिक दल या पार्टी के ही कार्यकर्ताओं से काम नहीं चलेगा। यहां पे आपको अपने दबंग जो समाज के प्रोमिनेंट लोग हैं उनको आजमाना चाहिए। जैसे एनजेसी, जिसने इस मरे हुए गोरखालैंड के मुद्दे को मार दिया गया था 2017 में, उस मरे हुए मुद्दे को एनजेसी ने बखूबी पुनर्जीवित किया। एनजेसी की तरफ से शक्ति गुरुंग, त्रिलोक चंद देवान, जो बड़े ब्यूरोक्रेट्स और बड़े डिफेंस के अधिकारी रहे हैं, जो वाकई डील करने में सक्षम है, उनको शामिल करना चाहिए। साथ ही साथ जो इस पूरे इकोनॉमी को समझते हैं, जो क्षेत्र को महेंद्र पी लामा, उनकी भी सेवाओं को लेना बेहद जरूरी है, क्योंकि जो व्यक्ति सरकार सिस्टम के अंदर रह के काम कर चुका है उसको अपने समाज, अपनी समस्याओं को केंद्र सरकार के साथ रखने में बेहद आसानी हो सकती है और इसका लाभ वाकई हमारे गोरखाली समाज को उठाना चाहिए। साथ ही साथ गृह मंत्रालय को भारतीय गोरखा परिसंघ बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, भारतीय गोरखा समाज का एकमात्र राष्ट्रीय पटल में एक समूह है, एक संघ है, एक संस्था है, उसके भी अध्यक्ष को बुलाना चाहिए। देखिए, ये जो बड़े लोग हैं, बड़े लोगों को कई लोग मेरी बातों से इत्तेफाक नहीं रख पाए, लेकिन जब वार्ता के दिन शाम को चार बजे बैठक के जो टेबल में, मेज में ऐसे बड़े लोग, ऐसे दिग्गज लोग जो समाज के कई पहलुओं को समझते हैं और अपनी बातों को इस भारतीय सिस्टम में अच्छी तरह से समझने के साथ अपने गोरखाओं की समस्याओं को भी समझने के साथ उनको सामने रख सकते हैं, ऐसे लोगों से हमें लाभ लेने की आवश्यकता है। साथ ही साथ अब बड़ा सवाल यह भी है कि जो लोग केवल वार्ता, त्रिपक्षीय वार्ता का जो पत्र है उसके नाम पे राजनीति करते थे, अब वह क्या कहेंगे या क्या करेंगे। लेकिन साथ साथ यह भी आपको बताता चलूं कि इस त्रिपक्षीय वार्ता के लिए विशेष रूप से VEER GORKHA Web TV नई दिल्ली से जो भी अपडेट है वो लगातार आपके समक्ष पहुंचाता रहेगा। बहुत सारी चीजें हैं इस वार्ता के, क्या-क्या संभावनाएं हैं और इस वार्ता के परिणाम क्या-क्या आ सकते हैं और इस वार्ता को प्रथम चरण का वार्ता मानना चाहिए पहाड़ की जनता को। देखिए, किसी भी वार्ता में ऐसा नहीं होता कि आप पहली बार गए, टेबल में रखा है, आपने पिक किया, लेके आ गए। यह वार्ता की शुरुआत है। हो सकता है कि कई चरणों में इस वार्ता को किया जाएगा। जो भी हो, गोरखा समाज के लिए बेहद महत्वपूर्ण यह वार्ता है और पहली बार ऐसा है कि जब गोरखाओं की समस्याओं के ऊपर बात होगी। इससे पहले भी आपने देखा जीटीए के संबंध में, ये वहां के जो प्रशासनिक संबंध में वार्ता की गई है, लेकिन गोरखाओं की समस्याओं के ऊपर जो वार्ता होगी उसकी गंभीरता केंद्र सरकार को भी दिखानी होगी, क्योंकि गोरखाली समाज को केवल वोट बैंक मानकर यदि वह सत्ता तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, उसको भी गोरखाली समाज देख रहा है। गोरखा समाज आज भारत में महज एक फीसद की आबादी के साथ अपनी उपस्थिति दर्ज कराता हो, लेकिन प्रशासनिक, डॉक्टरी, डिफेंस, खेल, जिस भी विधा में यदि आप ढूंढो, इनका प्रतिशत बहुत अधिक है आबादी के अनुपात से। इस चीज को समझना होगा। देखिए, कई चीजें हमने पहाड़ में देखी है, अब उम्मीद करनी चाहिए, एक सकारात्मक विचार रखते हुए सभी को आगे बढ़ना चाहिए। इस चीज को, वार्ता को डिरेल करने की भी कोशिशें होंगी, लेकिन जो कोशिश कर रहा है उसको भी एक बार देखने समझने की जरूरत है हमारे गोरखा समाज के लोगों को। देखिए, कोई भी बुरा नहीं, कोई भी बुरा नहीं, लेकिन हालात किसी भी व्यक्ति से बुरा काम करा सकती है। हम चाहते हैं कि इस वार्ता में, जिसमें पहली बार डुआर्स के लोग और हो सकता है आने वाले एक दो दिन में हमारे गोरखा सिविल सोसाइटी के लोग भी इसमें शिरकत करें, यह बेहद फ्रूटफुल रहेगा। VEER GORKHA Web TV Gorkha हित की बात करता है, गोरखा समाज की आवाज बन के बात करता है। इसलिए VEER GORKHA Web TV को काफी उम्मीदें हैं कि इस बार जो वार्ता है वह वार्ता खरी होगी और उसमें कहीं ना कहीं गोरखाओं के लिए कुछ ना कुछ निकलेगा जो उनको पुरानी मांग है, 100 वर्ष से भी पुरानी मांग है। साथ ही साथ आपको यह भी नहीं भूलना चाहिए कि हम कहीं ना कहीं राजू बिष्ट हो, विधायक नीरज जिम्बा हो, इनको हमेशा टारगेट बनाते हैं। देखिए, यह केवल एक पुल है हमारे लिए जहां तक हम पहुंच सकते हैं और हम लोग कोशिश ही उस पुल को ढाने की करते हैं। कहते हैं इस्तीफा दे दो राजू बिस्टा, नीरज जिम्बा से कहते हैं आप इस्तीफा दे दो, आप गलत हो। इस चीज का प्रचलन रोकना चाहिए। पहाड़ में केवल एक तरफा विरोध कभी भी सही नहीं है और सफल भी नहीं हो सकता है। त्रिपक्षीय वार्ता को लेकर VEER GORKHA Web TV एक बहुत बड़ी उम्मीद रखता है। साथ ही साथ गोरखाली समाज को भी इससे उम्मीद रखनी चाहिए, क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी ने अपने संकल्प पत्र में लिखा था वह उन्होंने लगभग पूरा कर दिया है। अब पूरा का पूरा ये खेल, इसकी बाजी गोरखा समाज के लोगों के पास आ चुकी है। अब भारतीय जनता पार्टी के पास कुछ नहीं है। 2024 तक वो कह सकती है कि भैया हमने तो बोला था, आप नहीं कर पाए। इस वार्ता को सफलता के साथ हमें अपने समस्या के समाधान के साथ साथ हमारे जो भी दिक्कतें परेशानियां हैं, जो हमारी मांगे हैं, उसको दृढ़ता के साथ रखने की आवश्यकता है। समय आ चुका है, ऐसे समय को खोना नहीं है और किसी भी तरह के लोगों से आप ये बिल्कुल नकारात्मकता ना फैलाए कि ये होगा वो होगा। देखो, डिरेल करने की कोशिश अभी से क्या रात से शुरू हो जाएगी उसकी रणनीति। लेकिन गोरखा समाज जो लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के ऊपर उम्मीद गड़ाए रखा था कि कुछ ऐसा कर देगी, कुछ वैसा कर देगी, अब उन्होंने अपनी तरफ से एक स्टांस लिया है। अगला स्टांस गोरखाली समाज का होना चाहिए। इसी तरह की ताजा अपडेट के साथ आपके साथ VEER GORKHA Web TV उपस्थित रहेगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय गोरखा।